के दिक वेस्टिन अबैस्पन दिफ्लेक्ट बॉल दायन एंगल 45 विदाउट चेंजिंग इस इनिशल स्पीड विच इक्वल तो फिप्टी फो किलोमेटर पर आवर वाट इस इंपल्स इंपर तो दे बॉल एंद मास अव दी बॉल इस 0.15 केजी चलो बहुत सिंपल है समझ ल यहां से कोई बॉल आ रहा है वी वन स्पीट से और यहां से डिफ्लेक्ट करके भेजी जा रहा है यह वी टू स्पीड से बीच में जो एंगल बना विच इस 45 डिगरी ठीक है तो यहां से हम कुछ इस तरह से दिखा सकते हैं मैं डॉटेड लाइन से दिखा रहा हूं और यह होगा अपना रिजल्टन ओके यहां पर जो वैलोसिटी दिया हो है वैलोसिटी विल बी 54 किलोमीटर पर आवर तो हम लोग क्या दिखा सकते हैं 54 किलोमीटर आवर को यहां थोड़ा इससे मीटर पर सेकेंड में करने के लिए मल्टिप्लाइ विद थाउजन दिवाइड बाइविद थी शिक्स डबल जिरो और यूट फिटीन मीटर पर सेकेंड ठीक है और उसके साथ साथ मास विल बी वाट मास विल बी 0.015 ने 0.5 ओनली 0.15 केजी मोमेंटम डिफाइन करना है मिन्स इमपल्स मिल्स मिल्स मोमेंटम पी यहाँ पर डिफाइन करना है थोड़ा सेडल मिल्स कर दें लेकिन according to the figure आप लोग रिजल्टन डिफाइन कर सकते हैं यहाँ पर V is equal to V1 square plus V2 square plus 2 V1 V2 cos theta ठीक है लेकिन एक चीज़ समझे है यहाँ पर सभी के वैलोसिटी सेम है तो आप लोग यहाँ पर 15 स्क्वेर प्लस 15 स्क्वेर प्लस 2 यह भी वीवन भी टू डाइरेक 15 स्क्वेर आप लिखी लेते हैं और यहां पर क्या आ जाएगा कॉस 45 कॉस 45 चलो सभी का वैल्यू एड़ गर है तो 225 प्लस इसका 225 प्लस 2 इसका भी 225 लेकिन उसके साथ साथ 1 upon root 2 यह यहां से कैंसल आउट हो जाएगा यहां पर क्या जाएगा रूट 2 इस दोनों का एडिशन करें तो यहां पर हमें 5450 प्लस रूट 2 इंडू 225 यह मल्डीप्लाइम उसका पूरा सॉल्यूशन करें तो यू विल गेट मैंने क्या हुआ है आप लोग ट्राइग करें 27.72 मीटर पर सेकेंड लेकिन हमें तो इंपल्स डिफाइड करना है न तो क्या आएगा पी इस इक्वाल टू मास इंटू वैलसिटी वैर दो मास इस इक्वाल टू 0.15 और इंटू 27 इंटू 72 तो यहां पर उसका आंसर 4.16 केजी मीटर पर सेकेंड तो इस इस यूर आंसर ठीक है क्वेशन को ठीक से पढ़के आप उसका आंसर डिफाइड कीजिए बुक सजेशन डिस्क्रिप्शन में है चेक इट आउट थैंक्यू एंट टेक एक एर